नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे केंद्रीय विद्यालय से जो वैकेंसी आई है उसका विस्तृत नोटिफिकेशन आ चुका है। तो इसमें हम लोग को हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे कि क्या ये जो एज रखी गई है, फीस क्या है, पे लेवल क्या रखा गया है, ठीक है, और सिलेबस क्या है, सब कुछ यहाँ पे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना। दोस्तों जैसे कि आपने पिछले वीडियो में देखा था, मैं जिसमें मैंने बताया था क्योंकि वो वहाँ पे संक्षिप्त नोटिफिकेशन था, तो बस वहाँ पे यही पता चला था कि वैकेंसी कितनी है और कब लास्ट डेट है। लेकिन यहाँ पे अब विस्तृत नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और फॉर्म भी भरना स्टार्ट हो गया है। तो आप लोग इसको फटाफट से अप्लाई करिए, ठीक है। जो शॉर्ट हैंड की तैयारी करने वाले हैं, जो कलर की तैयारी करने वाले हैं या जो ए एस ओ की करने वाले हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग खास करके जो अदर पोस्ट के लिए है, चाहे वो शॉर्ट हैंड की हो, ए एस ओ की हो, एस एस सी की हो, इसकी बात करेंगे, ना कि टी जी टी, पी जी टी या प्राइमरी टीचर की बात करेंगे, ठीक है। उसके लिए जो है आपको चाहिए तो नोटिफिकेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाके डाउनलोड करके वहाँ से पढ़ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए जो है आपका विस्तृत नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में बेसिकली स्टेनोग्राफर के बारे में कि क्या-क्या उसमें प्रोसेस है, ठीक है। पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना है। यहाँ पे जैसे कि आपका हिंदी या इंग्लिश जिसमें से जो भी आपको आता है उसमें आपको फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है। फॉर्म भरते समय ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपको इंग्लिश में स्किल टेस्ट देना है या हिंदी में, ठीक है। जिसमें आपने सीख रखा है उसी में दीजिएगा, ठीक है। अगर आप गलत भर देंगे तो फिर आपको लास्ट में स्किल टेस्ट जो लैंग्वेज आप भरे रहेंगे उसी में देना पड़ेगा, आप उसमें कोई परिवर्तन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसमें कई सारे पदों के लिए है, असिस्टेंट कमिश्नर हो गया, ठीक है, तो इन सब के लिए भी है। लेकिन इसमें हम लोग बात करेंगे, देखिए लाइब्रेरियन के लिए भी है, आपका प्राइमरी टीचर के लिए भी है, फाइनेंस ऑफिसर के लिए है, A S O assistant section officer के लिए है, ठीक है, हिंदी ट्रांसलेटर के लिए है, तो और इसमें आपका स्टेनोग्राफर का भी है, सीनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट यानी कि एसएससी के लिए है। इसके बाद यहाँ पे देखिए स्टेनोग्राफर सेकेंड, ठीक है, स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड जो लिखा है, यानी कि जैसे आपका एसएससी वाला अप्लाई करते हैं आप, तो उसमें जो आपका ग्रेड डी होता है सेम वही है, यानी कि आपका ले, पे लेवल फोर रहेगा, चौबीस सौ ग्रेड पे वाला पे लेवल यहाँ पे होगा आपको, ठीक है। पे स्केल और पे लेवल जो है आपका पे स्केल होगा आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ, ठीक है। जो पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक होगा आपका, उसके बाद इसमें डीए लगेगा, एचआरए लगेगा, टीए लगेगा, ठीक है, और जो भी अनाउंस अलाउंसेज मिलते हैं वो सारे लगेंगे, ठीक है। और यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों मैक्सिमम एज की, तो मैक्सिमम एज जब आपका सत्ताईस साल रखा गया है, ठीक है, मिनिमम अठारह मैक्सिमम सत्ताईस साल। बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे तीन साल पाँच साल जो भी जिस कैटेगरी में मिलता है वो यहाँ पे मिलेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट वाला रूल लगेगा यहाँ पे, क्योंकि ये एक ऑटोनोमस बॉडी है और ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत आता है, ठीक है। इन सब की चर्चा हम वीडियो में कर चुके हैं, ठीक है। तो इसमें आगे बात करें तो फीस वगैरह क्या रखा गया, वहीं जीएसए के लिए लेवल टू रखा गया, एसएससी के लिए लेवल फोर है, ठीक है, एएसओ के लिए लेवल सेवन है, ठीक है। तो आप जिसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। और इसमें बता दूं दोस्तों, स्टेनोग्राफर में चौवन पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है अलग अलग। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि किस कैटेगरी को कितना छूट मिलेगा, और यहाँ पे जो आपका सर्टिफिकेट लगेगा कैटेगरी वाला वो सेंट्रल गवर्नमेंट वाला लगेगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी आपको यहाँ पे टेस्ट सेंटर सिटी वगैरह आपको मिल जाएगा, जो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, कहाँ कहाँ पे आपको एग्जाम सेंटर मिल सकता है वो फॉर्म भरते समय आपको मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ की, तो जो कि आपका फ़ीस है, फ़ीस कितना रखा गया है यहाँ पे देखिए भैया, फ़ीस मतलब कोई मामूली फ़ीस नहीं रखा गया है। हम बात करते हैं स्टेनोग्राफर की, जो कि तेरह नंबर पे आप देख पा रहे हैं बारह सौ रुपया रखा गया है, ठीक है। जिस पदों के लिए आप अप्लाई करेंगे उस पद के लिए उतने यहाँ पे अलग अलग फीस रखा गया है, ठीक है। असिस्टेंट कमिश्नर के लिए तेईस सौ रुपया रखा गया, वहीं प्रिंसिपल के लिए तेईस सौ रुपया रखा गया, वाइस प्रिंसिपल के लिए भी तेईस सौ रुपया रखा गया है, ठीक है। टीजीटी पीजीटी के लिए पंद्रह सौ रुपया रखा गया है, ठीक है। तो अगर जो अदर पोस्ट हैं, यानी कि अगर एसएससी, जीएसए, स्टेनोग्राफर और एएसओ के लिए, एएसओ के लिए पंद्रह सौ है, ठीक है। हिंदी ट्रांसलेटर के लिए पंद्रह सौ है, बाकी एसएसए, स्टेनोग्राफर और जीएसए के लिए बारह बारह सौ रुपये का फीस रखा गया है। अब आप मल्टीपल पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बाकी आपकी क्षमता के हिसाब से है, ठीक है। अगर स्टेनोग्राफी के लिए अप्लाई करना, अगर आपको शॉर्ट हैंड आती है तो स्टेनोग्राफी के लिए करना, शॉर्ट हैंड नहीं आती केवल टाइपिंग आती है तो आप कलर्क वाले के लिए कर सकते हैं, यानी कि एसएसए के लिए भी कर सकते हैं, सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के लिए, और आप जीएसए के लिए भी कर सकते हैं। और आपके रिटर्न और अच्छे बढ़िया हैं तो आप एएसओ के लिए कर सकते हैं, जो कि आपका लेवल सेवन होगा, ठीक है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर वाला वो और बेस्ट है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे दोस्तों आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको बता देते हैं कि लास्ट डेट इसकी क्या रखा गया। पाँच तारीख से यानी मंडे से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और छब्बीस दिसंबर जो है वो लास्ट डेट रहेगा, ठीक है। रिटर्न के लिए टेंटेटिव डेट जो है वो बाद में ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया जाएगा, तो आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, फॉर्म भर के फटाफट से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। लास्ट डेट और एग्जाम डेट का इंतजार मत करिए, आप अपनी तरफ से तैयारी पूर्ण रखिए, बाकी लास्ट डेट और एग्जाम डेट तो आ ही जाएगा, ठीक है। इतना काम आपको करना है। बाकी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे सिलेबस वगैरह की, और ये कुछ नोटिस वगैरह दिए गए हैं, ठीक है, जो सब में दिए रहते हैं वही कॉमन चीज़ें हैं। तो सिलेबस की बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि सिलेबस क्या रखा गया है स्टेनोग्राफर और अदर पोस्ट के लिए, ठीक है। तो सिलेबस वाला भी हम डाउनलोड कर लेते हैं, सब कुछ आपको साइट में मिल जाएगा। ये सारा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम से आप नहीं जुड़े तो जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पर जाके जुड़ सकते हैं। नहीं तो आप STENO GURUJI सर्च करेंगे तो भी आप हमारे ग्रुप से जुड़ जाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने सिलेबस वाला पोर्शन डाउनलोड कर लिया, वैसे तो ये 120 पेज का है, ठीक है। बत्तीस नंबर पे आप जाएंगे तो बत्तीस नंबर पे आपको स्टेनोग्राफर वाला मिल जाएगा, ठीक है, जो कि आपका पहले रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। 120 नंबर के रिटन टेस्ट होंगे जो कि आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे। और एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स, एक मार्क मिलेगा, ठीक है। 120 नंबर के होंगे, 120 नंबर के होंगे और दो घंटे के पेपर होंगे, ठीक है।
तीन सेक्शन में आपके जो है पेपर डिवाइड रहेंगे। पहले पार्ट में आपका लैंग्वेज रहेगा, ठीक है, जिसमें 25 क्वेश्चन इंग्लिश के होंगे, 25 क्वेश्चन हिंदी के होंगे, ठीक है, 25-25 क्वेश्चन रहेंगे, 50 नंबर के होंगे, ठीक है। तो ये 25 क्वेश्चन आपके हिंदी के रहेंगे, 25 क्वेश्चन जो है आपके इंग्लिश के रहेंगे, ठीक है, और ये 50 नंबर के रहेंगे। तो ये हो गया आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। और दूसरा पार्ट में होगा जो आपका जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर लिटरेसी से 60 मार्क्स के होंगे, ठीक है, जो जनरल नॉलेज के 15 मार्क्स के रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपका लॉजिकल रीजनिंग जो है आपका 20 मार्क्स के होंगे, बीस क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, 20 क्वेश्चन होंगे, 20 मार्क्स के होंगे। और जनरल और नॉलेज और कंप्यूटर के मिला के 15 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। यहाँ पे पूरा सिलेबस दिया गया है। और कंप्यूटर लिटरेसी अलग से 15 मार्क्स के होंगे, 20 क्वेश्चन होंगे, ठीक है, जिसमें आपका RAM, ROM, including file system, input device, output device, यानी कि कंप्यूटर के 15 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के, सॉरी 20 क्वेश्चन आएंगे 15 नंबर के, ठीक है। और बाकी यहाँ पे जो है 20 मार्क्स के क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रहेगा, ठीक है, जो कि आपका मैथ भी यहाँ पे रहेगा, जिसमें नॉर्मल मैथ पूछा गया आपसे, ठीक है, अंक गणित पूछा जाएगा। ये आपके सिलेबस है स्टेनोग्राफर के लिए, आप इसको पास करेंगे, ठीक है, तो उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में दोस्तों आपका 10 मिनट का डिक्टेशन होगा, ठीक है। ट्रांसक्राइब करने के लिए अगर आप इंग्लिश में हैं तो 50 मिनट मिलेगा, हिंदी में है तो 65 मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। 10 मिनट का डिक्टेशन होगा, 80 की स्पीड से बोला जाएगा, 80 की स्पीड से 10 मिनट का डिक्टेशन बोला जाएगा। ट्रांसक्राइब करने के लिए मैंने टाइम बता दिया है, ठीक है। और उसके बाद टाइपिंग टेस्ट अलग से होगा, टाइपिंग टेस्ट जो है वो अलग से रहेगा, टाइपिंग टेस्ट आपको करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के बाद आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होगा, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। यानी स्किल टेस्ट में आपका पहले शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा, ठीक है, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगा, फिर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट रहेगा, ठीक है। कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो है आपका होगा 100 नंबर के होंगे, ठीक है। और जो आपका शॉर्ट हैंड टेस्ट है और टाइपिंग टेस्ट है वो केवल क्वालिफाइंग नेचर के होंगे, ठीक है, इसमें नंबर नहीं मिलेगा, बट कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में आपको नंबर मिलेगा, ठीक है। तो ये बस यही आपका 3 स्टेज होंगे, ठीक है। पहले आपका रिटन एग्जाम, रिटन जो पास करेंगे उनका शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा, क्वालिफाइंग नेचर के होगा, उसके बाद कंप्यूटर टेस्ट होगा जो कि 100 नंबर के होंगे, ठीक है। There will be no interview, कोई इंटरव्यू नहीं रखा गया स्टेनोग्राफी पोस्ट के लिए। Skill test is qualifying nature पहले ही लिख दिया गया है, ठीक है। और टोटल यहाँ पे ऑप्टेन मिनिमम 40% मार्क्स लगवाना कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी में ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद कितनी कट ऑफ जाती है वो उनके ऊपर डिपेंड करेगा। तो यही है सिलेबस, I hope कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो अब आपको अपनी तैयारी में लग जाना है, आप जिसमें भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, चाहे हिंदी में कर रहे हैं या इंग्लिश में कर रहे हैं, तो आप अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए, ठीक है। अगर आप शॉर्ट हैंड सीख चुके हैं बेसिक, अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो आप चाहें तो हमारे पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको daily_dictation और उसकी PDF outline वगैरह प्रोवाइड कराई जाती है। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं, हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।